बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my channel God gifted designer. Friends, आज मैं आपको ये कुर्ती पे side pocket की स्टिचिंग बताऊंगी, इसको हम किस तरह से लगा सकते हैं। और यहाँ पे मैं थोड़ी सॉरी भी कर रही हूँ कि मैं यहाँ पर लाइट ऑफ हो गई बाय मिस्टेक। इसके लिए बहुत ही इजी ट्रिक आपको बताऊंगी। ये मैं मेरा शर्ट का बैक है और ये फ्रंट है। जो फिटिंग की साइड की जो हम मार्किंग करते हैं, इसको सबसे पहले हमने फ्रंट पे लगा लेना है। लगाने के बाद जो हमारी इन दोनों के दरमियान में हमारी पॉकेट लगती है, उसका गैप मैं यहाँ पर तकरीबन 1.75 इंच रखूँगी। ये 7 ईयर की बेबी की मैंने लगाई है। अगर आप बड़ी कोई लगाएं तो यहाँ पर तकरीबन 2.5 इंच रख लें। जैसे ही हमने फिटिंग की मार्किंग की जो निशान लगाया हुआ है, सेम इसी शेप में हम 1.75 इंच की दोबारा एक मार्किंग की लाइन ड्रॉ कर लेंगे। ये बहुत ही आसान मेथड मैं आपको बता रही हूँ। इससे शेप हमारी आउट नहीं हुई और बिल्कुल इक्वल आएगी। एक मैंने लगा ली और दूसरी मैं आपके सामने लगा रही हूँ। उसके बाद उसका हम ये दरमियान निकालेंगे जो हमारी पॉकेट लगाएंगे। और सबसे पहले हम इसका देखेंगे जो हमने पट्टी बाहर लगानी है, इसी मैं कंट्रास्ट लूँगी। ये हमारी पट्टी तकरीबन जो लेंथ इसकी है वो 5 इंच है और जो इसकी चौड़ाई है वो यहाँ पर मैंने 0.75 इंच ली है। तो सबसे पहले हम इस जो हमारी जो लेंथ आई है हिप और कमर के दरमियान की, जो इसका दरमियान हम निकाल लेंगे। उसके बाद जो इसका हाफ़ होगा, जो 5 इंच हमारी पट्टी थी, उसका हाफ़ को यहाँ पर निशान लगा लेंगे। निशान लगाने के बाद अब हम इसकी जो स्टिचिंग है वो स्टार्ट करेंगे। यहाँ पर पहले हल्का सा कट लगा लूँगी ताकि जब हम कट दोबारा लगाएं तो वो आसानी हो। उसके बाद जो हमारी पट्टी थी उसके भी बैक पे हमने यहाँ पर निशान मैंने लगा लिया और जो निशान हमने चौड़ी पट्टी का लगाया था उसके ऊपर ही आधा इंच छोड़कर यहाँ पर मैं सिलाई लगा लूँगी। यहाँ पर जो मैंने बुकरम लगाई है पट्टी को, वो टफ बुकरम लगाई है जो जेंट्स में यूज़ होती है। जितनी हमारी वो चौड़ी पट्टी थी उसी के बराबर में हम सिलाई लगा लेंगे। उसके बाद हम एक फैब्रिक है मैंने लिया है, मैंने इसकी पॉकेट की कटिंग कर ली है। इसका भी हम शर्ट का भी फ्रंट लिया है और पॉकेट को हमने उल्टा लिया है। जो हम कपड़ा लगाने लगी हूँ ये मैंने उल्टा रखा है। ये आप पट्टी और ये पॉकेट एक साथ भी लगा सकते हैं। पहले इसलिए लगाया कि बिगनर को आसानी हो, बिगनर जो लगाने हैं वो आसानी से वो इस पॉकेट को लगा सकें। जो हमने पहले सिलाई लगाई थी सेम उसी के ऊपर हम ये पॉकेट वाली सिलाई लगा देंगे।
उसके बाद एक और पीस लेंगे, ये भी हमने उल्टा फैब्रिक रखना है और जो दो हमारी दुपट्टी का जो हमने निशान लगाया था उसी के ऊपर हमने बिल्कुल बराबर की हमने सिलाई लगानी है। निशान के बराबर बराबर हम सिलाई लगाएंगे। अगर ये गैप आपका थोड़ा एक सूत भी हमारा रॉन्ग आएगा तो हमारी जो फ्रंट पॉकेट बिल्कुल भी परफेक्ट नहीं बनेगी, हमारी जो पट्टी परफेक्ट नहीं बैठेगी। तो पॉकेट लगाने में सबसे मेन जो वो मार्किंग है, वो जो आप मार्किंग करेंगे पट्टी की चौड़ाई की, वो सबसे मेन और इम्पोर्टेंट है। यहाँ पर दोनों पॉकेट्स की हमने सिलाई लगा ली, अच्छे से यहाँ पर पक्का कर लेना है। और उसके बाद जो मैंने यहाँ पर कट लगाया था वहीं पर हम दोबारा कट लगाएंगे। और यहाँ पे पूरा हमने कट नहीं लगाना, यहाँ पर आधा इंच हमने छोड़ देना है। देखिए हमारे बिल्कुल परफेक्ट 0.75 इंच के बराबर की मेरी जो सिलाई है वो बिल्कुल परफेक्ट आई है। और जहाँ पर मैंने कट लगाया था वहीं से दोबारा कट लगाएंगे और आधा इंच यहाँ पर मैं छोड़ दूँगी और एक वी शेप में कट लगाना है। मैं आपको बता आधा इंच मैंने यहाँ पर छोड़ा है। उसके बाद जो कट लगाने हैं हम इस तरह वी शेप में कट लगाने हैं। जहाँ पर हमारी सिलाई ख़त्म हुई है वहीं पर हमने बिल्कुल बराबर में कट लगाना है। देखिए आधा इंच मैंने स्ट्रेट कट लगाने के बाद ये वी शेप में यहाँ पर कट लगा लूँगी। देखिए मैंने दोनों तरफ कट लगा लिए हैं। इसके बाद जो हमने पॉकेट लगाई थी इसको जो एक्स्ट्रा कपड़ा जो पॉकेट वाला कपड़ा था वो अंदर कर देंगे। देखो कितनी परफेक्ट और बराबर हमारे यहाँ पर आई है। उसके बाद यहाँ पर कपड़े को अंदर करके दोनों तरफ हम सिलाई लगा लेंगे ताकि जो हमारी पॉकेट अच्छे से बैठ जाए। जो बग़ैर पट्टी वाला कपड़ा है उसके भी ऊपर सिलाई लगा लेंगे बिल्कुल किनारे पर। और जो हमने बुकरम वाली जो पट्टी था वो बाहर हमने कंट्रास्ट में निकाली है वहाँ पर भी हम सिलाई लगा लेंगे और यहाँ पर अच्छे से पक्का कर लेंगे। पॉकेट लगाना बहुत ही आसान है और मैंने स्टेप बाय स्टेप आपको डिटेल से समझाया। उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ आ रही होगी। एक सिलाई मैंने लगा ली, यहाँ पर अब मैं दूसरी सिलाई भी लगाऊंगी। अच्छे से लग जाएगी यहाँ पर सिलाई मेरी। आप देख सकते हैं दोनों सिलाइयाँ मैंने लगा ली हैं और साथ ही हम एक्स्ट्रा जो थ्रेड होगा कट करते जाएंगे। देखिए उसके बाद अब हम शर्ट को उल्टा करेंगे और जो हमने एक वी शेप में कट लगाया था, जो ट्रायंगल पीस हमारे पास ये देखिए आया हुआ है, अब यहाँ पर इसका रख के किनारे से पूरी सिलाई लगा लेंगे।
देखिए यहाँ पर किनारे से सिलाई लगाते जाऊँगी और यहाँ पर हमारी पॉकेट रेडी होती जाएगी पूरी। इसी मेथड को राउंड करते हुए मैं पूरी सिलाई लगा लूँगी। देखिए यहाँ पर एंड कर देंगे इसका। यहाँ पर हमारी पॉकेट बिल्कुल डन हो जाएगी। देखिए मैंने सिलाई लगा ली है दोनों तरफ। अब इसको आयरन करके दिखाऊंगी कि इतनी अच्छी इसकी लुक आई है, आप देख सकेंगे कितनी खूबसूरत और जल्दी से लगने वाली है। उम्मीद है आपको मेरी आज की ये वीडियो पसंद आएगी। वीडियो अच्छी लगे लाइक और शेयर लाजमी कर दिया करें, ये आपकी तरफ से एक हौसला अफजाई होती है। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी वीडियो लेकर आऊँगी। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।